किसान साथियों, आप सबको पता है कि मेरे पास आठ पौधे अनार के हैं। चलिए ये देखिए, ये अनार का जो पहला पौधा है उनमें, और आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। परसों मैंने इनकी कटिंग की थी, ये देखिए कितनी सारी कटिंग पड़ी हुई है। मैं फिर बताना चाहूँगा कि जो काम मैं कर लेता हूँ और उसमें जो रिजल्ट आते हैं वही मैं आपके साथ साझा करता हूँ। देखिए कितनी कटिंग है। और अब आप इस पेड़ को देखिए चारों तरफ से, इसमें फूल भी आए हुए हैं और इसमें अनार भी है। मैं दिखाऊंगा आपको। मैं ये दिखा रहा हूं कि आप थोड़ा इसमें आइडेंटिफाई कीजिए कि मैंने कटिंग क्या कटिंग करी, कौन सी टहनियां हटाई और क्यों हटाई, ये थोड़ा आप देखिए। और इसके बाद इसकी अगली वीडियो में मैं ये बताऊंगा कि मैंने ये काम क्यों किया और कौन सी टहनियां हैं जो आपको हटानी चाहिए। मैं एक भाई का धन्यवाद करूंगा जो यूट्यूब पर हैं, उसने कहा था कि त्यागी जी ये टहनियां भी हटा दीजिए, आप देखिए फिर कितने फूल आएंगे। तो परसों मैंने वो काम किया है, पहले उनको पहचाना, फिर कुछ पढ़ाई की और तब देखा कि ये सज्जन बिल्कुल सही कह रहे हैं। और आप देखिए ये अनार बन चुके हैं। ये देखिए, ये एक अनार है, ये दूसरा अनार है, यहाँ पर भी अनार है, ये तीसरा अनार है, ये चौथा अनार है, ये पांचवा, छठा, सातवां अनार है, यहाँ पर है। तो अगर आप इस पौधे पर देखो, और कितने खूबसूरत अनार हैं, ये देखिए, ये देखिए। आप <laughs> लोग कहते हैं कि सभी फूल गिर जाते हैं, इस बारे में मैं ये कहना चाहूँगा कि फूल दो प्रकार के होते हैं। इसमें एक नर भी होते हैं, वो भी जरूरी चाहिए, वो फूल गिरते ही हैं। आप देखें नीचे अगर देखोगे तो बहुत फूल गिरे हुए हैं, ये देखिए। तो इनसे घबराइए मत, लेकिन इसके साथ में इसमें कई चीज़ों का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। ये देखिए आप अनार देखिए, इसमें जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो है आपकी कटिंग, यानी कौन सी टहनियाँ आपको हटानी है। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसमें nutrition management, खाद क्या देना है, कब देना है, यह इस बात पर निर्भर करता है कि आपका कौन सी फसल आप ले रहे हैं और आपका क्षेत्र कौन सा है। ये है मेरा दूसरा पेड़। देखिए ऐसा नहीं है कि एक ही पेड़ पर, मैं आपको दिखा रहा हूँ कितने अनार, इस पर भी कम से कम पंद्रह से बीस अनार लगे हुए हैं। ये देखिए, ये भगवा है या सुपर भगवा है, थोड़े मिक्स हैं। अब की बार मेरे को पूरा पता चल जाएगा। और ये देखिए कितना अच्छा मैनेजमेंट है। इसमें पानी की बहुत अधिक आवश्यकता नहीं होती।
आइए अब जो दूसरे छह पेड़ हैं उनको देखते हैं। ये देखिए, यहाँ से ये छह पेड़ मेरे लगे हुए हैं, सभी में देखिए अनार। और आप फिर मैं कह रहा हूँ, एक चीज बड़े ध्यान से देखिए कि इसमें मैंने किस प्रकार की टहनियाँ छोड़ी हुई है। आप देखोगे यहाँ पर कितनी टहनियाँ पड़ी हैं, बड़ी-बड़ी टहनियाँ दो-दो फीट तक की हो चुकी थी, वो भी काट दी थी ताकि मैं आपको समझा सकूं कि मैंने कौन सी टहनियाँ काटी हैं। इस बारे में आप थोड़ा मंथन कीजिए और इंतज़ार कीजिए मेरी अगली वीडियो का। अभी मैं आपको सिर्फ ये दिखा रहा हूँ कि किसी भाई ने मजाक लिया था कि त्यागी जी को अनार का क्या पता, अब मैं ये आपको दिखा रहा हूँ। जो भाई किचन गार्डनिंग करते हैं उनके लिए मैं एक बता रहा हूँ कि मैंने कुछ ग्रो बैग स्पेशली तैयार कराए हैं, उनमें मैं तीन तरह के पौधे उगाऊंगा और उस पौधे पर फल दिखाकर, जैसे बोनसाई की तरह करूंगा, फल दिखाकर वो अच्छे बड़े 21 इंच के मैंने ग्रो बैग बनवाए हैं, उन पर अनार और एक अमरूद जो क्लोन वाला होगा या गुट्टी वाला होगा और एक नींबू, ये तीन मैं बनाऊंगा और अच्छा बड़ा पौधा कर मैं लोगों को जो मेरे फार्म पर आते हैं उनको सेल करूंगा। उससे मेरा शौक भी पूरा होगा और आपके लिए अच्छे पौधे भी मिलेंगे। किसान साथियों, ये थी मेरी एक छोटी सी प्रस्तुति अनार के ऊपर। और मेरा इतना मन करता है कि रोज़ शाम को मैं इनमें घूमता हूँ। एक मेरे साथी हैं, उन्होंने मुझे लिखा था कि त्यागी जी आप आजकल अपनी मिसेज के यादों में बहुत खोए हुए हो, तो आप पांच पेड़ लगाइए, उनकी देख रेख करिए और उनमें जब जीवन आएगा, जो चलता हुआ जीवन होगा, पौधे चलते हुए होंगे, उनमें अपनी धर्मपत्नी दिखाई देगी। मैंने कहा पांच क्या, मैंने तो लगभग 800-900 पौधे लगा रहे हैं। इनमें मैं अपना समय व्यतीत करता हूँ, आप लोगों को शिक्षा देने का काम करता हूँ। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।